अब मैनद करने वाले लोग हैं, काम करने वाले लोग हैं, आपकी तरह रील बना के दिखाने वाले लोग नहीं हैं, समझे न? दो करोड पैसेंजर्स डेली आत्रा करते हैं, क्या उनके मन में यह भाय बरना चाते हैं? मैं रिक्वेस्ट करूँगा आप सब ताली बजा के पेट देख पके उनकी दम दुखाएं, उनको हिमत बढ़ाएं कॉंग्रेस जो जूट की दुकान लगाने में लगी हुई है, वो दुकान नहीं चलेगी अध्यक्षी अध्यक्षी जो इस तरह से बोल रहा है, वो उनको पूछी है, कि वो अठावन साल के अपने राज में एक किलोमेटर बर भी एटिपी, क्यों नहीं लगा पाएं, क्यों नहीं लगा पाएं एक किलोमेटर भी एटिपी आज ये प्रश्न पूछने की हमत करते हैं, अपने कारिकाल को देके अपने किरेवार में जाके, अपने किरेवार में पहले जाक के बताएं, इसी हाउस में, ममता जी जब हेलवे मिनिस्टर थी, वो अपने एक्सिलेंट की नमबर बताती थी, शो 0.24 से 0.19 पे होने पर इतन के देश चलेगा क्या मानिवार अध्यक्षी? देश चलाने के लिए, रेल्वे की सुदारने के लिए, सबको सही योग करना पड़ेगा, ये ऐसे नहीं चाल सकता। मानिवार अध्यक्षी, जब इतनी बात कर रहे हैं, मैं एक और बात करना चाहूंगा, विपक्ष के, विपक्ष के कॉंग्रेस ने एक सोची समझी तरीके से, रणनेतिक तरीके से, छोटे से छोटे विशे को अपने सोशल मेडिया की ट्रोल आर्मी के जरिये से, इस तरह से इस्टेशन में पुराने स्टेशन की पुराने दिवार थी, वो जब थोड़ी सी उसमें डैमेज हुआ, तो समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस के हैंडल्स ने उसको तुर्द उठाना चालू किया, इस तरह के जूट से कैसे देश चले का मानवरते थी, दो करोड पैस आपके साथ आपके समक्ष 12 लाक रेलवे एंपलोई, 12 लाक रेलवे एंपलोई जो दिन रात मैंनत करते हैं, मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सब ताली बजा के पिट दिख पक उनकी दम दिखाए, उनको हिमत बढ़ाए, पुरा ग्रेश कॉंग्रेस जो जूट की दुकान लगाने में लगी हुई है, वो दुकान नहीं चलेगी कभी ये, कभी ये फोज को निचा दिखाने का काम करते है, और कभी रेल्वे को निचा दिखाने का काम करते हैं, ये राजनीतीं नहीं चलेगी अध्यक जी अध्यक जी अध्यक जी रेलवेय में वह ताकत है डandır memang वह ताकत है कि मैं आपको कहना चाहूंगाelen परकना चाहूंगाiała रेक्रड करम गनेवोग। में वह ताकत और चाहूंगा। कि देश की कोई भी समस्या हो उसके लिए मारे ऑनिजिनियसा हों मारे टेकेटिकल लोग इतनी ताकत रखते हैं कि बड़े से बड़े चैलिज्ज को फेस करेंगे. मानिवर अध्यक्षी, लोको पाइलट का विशे कई मानिय सांसदों ने उठाया. मैं आपको बहुत स्पष्ट तौर पे कहना चाहूंगा कि लोको पाइलट रेल परिवार के बहुत ही महत्वपून सदस्या हैं और उनके लिए जो स्टेप्स लिए गए हैं, वो स्टेप्स आपके सामने रखूंगा मैं आपके सामने रखूंगा मानिवर अध्यक्षी. लुको पा یले लोको पइलट जब अपनी ड्यूटी कमप्लीट करके आते हैं तो वह एक रननेंग रूम में के वह रील बनाने वाले लोग नहीं हुप, देज़ करने वाले लोग हैं अब कम करने में यह प्यार करके वुट मिजिता हैं अब करने वाले लोग हें, आन्या देख्जी हाउस कार्ण मेला है ये क्या तरीका है कुछ की बीच में बॉल देते हैं आन्या देख्जी आन्या देख्जी मान्या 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 देख्जी Railway Act के तहट बनाए गए जो Rules है और वो Rules मानिय अध्यक्ष जी 2005 नोट कर ना वही 2005 2005 में बनाए गए Rules के इसाब से लोको पाइलट का सारा का सारा कारेकाल तेह होता है मानिय अध्यक्ष जी उसी के इसाब से लोको पाइलट की जो एवरेज टाइम और जो रेस्ट का टाइम होता है वो उसके हिसाब से डिफाइन होता है मैं मान्यवार अध्यक्षी रिकोर्ट पर रखना चाहूंगा 2016 में 2005 और 2016 की नोट करे डेट्स 2016 में इन रूल्स को अमेंड करके इन रूल्स में बदलाव लाके लोको पाइलेट्स को और ज़्यादा सुविधा है दी गई और मान्यवार अध्यक्षी पांसो अथावन सारे के सारे पांसो अथावन रूनिंग रूम्स को एर कंडिशन किया गया पांसो अथावन सारे के सारे रूनिंग रूम्स को एर कंडिशन किया गया मानिय अद्यक्स जी, लोको की कैब, लोको मोटिव की कैब, मानिय अद्यक्स जी, लोको मोटिव की कैब में बहुत वाइबरेशन होता है, बहुत हीट होती है, इसलिए, इसलिए साथ हजार से ज़्यादा लोको की कैब को एर कंडिशन करके उसमें अर्गोनोमिक डिजाइन से लाया गिया है। अध्यक्स जी, 2014 से पहले, 2014 से पहले, जो आज लोको पाइलट्स के साथ, सम्पेती दिखा के, सम्पेती दिखा के, रिल्स बनाने में व्यस्त है। उन लोगों के समय में जिरो था। जीरो, एक पिलो को, आप मुझे बताओ, पांच सो ठावन में से एक भी जीरो का, एक भी एसी कैब, एक भी कैब एसी नहीं थी, माने रदिख जी एक, फिर आप किस बात का, किस बात का ही करते हैं?